दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप Battleground Mobile India की live streaming कर सकते हैं with the help of OBS application on your PC वो भी बिना किसी Elgato के help से जी हाँ दोस्तो मेरा भी YouTube channel है मैं भी live streaming क्या करता हूँ मेरे पास इस पैसे निए Elgato खरिदने के बाट फिर भी मैं live streaming कैसे कर पाता हूँ पुरा जानकारी डीटेल में जानने के लिए इस वीडियो को वान तक देखिएगा जरूर नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अभी से गुपता अभी से गेमिंग के दुनिया में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है वीडियो में आगे बने पहले एक चीज मैं आपको पहली बता देता हूँ इस प्रोसेस को करने के लिए आपको अलगाटो तो नहीं चाहिए बट कुछ एकसेसरिस आपको बाई करने पड़ेंगे जो भूती कम प्राइस में एवेलेबल है ठीक है तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है मोबाईल में जो भी स्क्रीन हम देख पा रहे है इस स्क्रीन को सबसे पहले हमें अपने PC में शो कराना है कैसे शो कराना है चलिए हम यह जान लेते हैं स्टेप नंबर वान हमें जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहां पर फोन पर और यहां पर आपको मिलेगा मी यूवाइव वर्जन यह मेरे पास रेड़ी नोट 9 प्रो स्मार्ट फोन अलग-अलग मोबाइल का अलग- यहां पर पांच बाद टैप करेंगे तो डेवलोपर मोड एनेबल हो जाएगा उसके बाद आपको जाना है यहां से बैक और यहां पर अगर आप निचे जाओगे एडवांस सेटिंग पे तो एडवांस सेटिंग के अंदर में आपको यहां पर मिलेगा डेवलोपर ठीक है यहां से आप accept किजिएगा that's all तो mobile में जो भी शेटिंग था हमने कर लिया step number two आपको download करना है a power mirror on your phone as well as on your PC तो अपनी phone की screen को अपने laptop में शो कराने के लिए हमें जुरूत पड़ेगी यहां पर दो करेंगे दूसरा है a power mirror ठीक है चली एप और मिरों कर लेते हैं और यहां आपको दो अप्शन मिलेगा वाइफाई connection and USB फिलाल मेरे पास अच्छा खासा वाइफाई है तो मैं वाइफाई connection ही चूज करता हूँ बाट उमीद करता हूँ आपके पास वाइफाई नहीं होगा ओन डेट केस आपको USB connection चूज करना है तो चलिए अपने mobile को हम यहां पर connect कर लेते हैं यूजिंग USB cable अब यहां से एक पावर मिरर को open करेंगे और यहीं कि आप देख सकते हैं हमारे फोन जो है रेड़ी नोट नाइन प्रो डिटेक्ट कर चुका है तो यहां से चूज करते हैं और हमारा फोन जो है सक्सेस्फुली मिरर हो चुका है अब देख से दो भी मैं मोबाइल ऐपन के पावर मैं कर रहा हूं वह हमारे लैप environment में और आप देख सकते हैं हमारे का हमारे लैप्तॉप में आ चुका है लेकिन यहां तक तो बहुती easy step था कि भाई आपके mobile के screen को laptop पर कैसे दिखाना है लेकिन game के sound को भी हमें पहुचाना है इस processor से video transfer होगा audio transfer नहीं होता है audio को transfer करने के लिए हमें जरूत पड़ेंगे कुछ cables की कौन-कौन से cable के जरूत पड़ी की चलिए मैं आपको बचाता हूँ सबसे पहला cable के जो हमें जरूत पड़ेगी वो है audio copier अब देख सकते हैं यह जो है हमारे phone के audio को copy करता है तो यहां से audio copy होगी और दो हिस्से में जाएगी एक तो हम अपने headphone पहनेंगे ताकि headphone से हम audio को सुन सकते हैं और दूसरा हिस्सा से अपने audio को हम PC तक transfer करेंगे ठीक है इसके बाद हमें जरूत पड़ेगी one audio splitter की ठीक है अब यहां पर audio splitter क्यों जरूत पड़ा भाई यह आपका mic का audio और game का audio तुनों को यह divide कर देगा इसलिए हमें audio splitter की जरूत पड़ेगी इसी के साथ हमें चाहिए होगा one aux cable आप देख सकते हैं this is one aux cable जो मैं use करता हूँ live streaming के लिए और at the end हमें जरूत पड़ेगी one sound card फिला ले जो sound card आप देख रहे हैं यह थोड़ा सा महेंगा आता है 700-800 का बट डिर 200 का भी sound card available है मैं सारे cable sound card का link description पर देख दोंगा directly आप वहाँ से buy कर सकते हैं अब चलिए जानते हैं इन सारे cables को connect कैसी करना है step number one जो audio copy है right यहाँ समको audio को copy करना है तो सबसे पहले हम audio copier को यहाँ पर connect करेंगे done हो गया अब हमें क्या करना है audio copier का यहाँ पर यहाँ पर दो हिस्सा आ गए है right तो इसके एक हिस्से में हम क्या करेंगे audio splitter को connect करेंगे audio splitter करेंगे क्यों करना दोस्तों देखो जब हम बात करते हैं तो हमरा audio भी जायेगा मतलब audio eco आपको सुना देगा बार बार तो उसलिए हमें audio splitter का भी इस्तमाल करना पड़ेगा तो चलिए एक हिस्से में हम connect करते हैं audio splitter को और इसके दूसरे हिस्से में हम connect करेंगे अपने headphone को ताकि हम audio सुन पाए तो यह रहा है मेरा headphone का cable done मैं audio सुन पा रहा हूँ अभी ठीक है अब देखो audio splitter में आपे दो चीज़ दिखते हैं एक तो होता है mic का वाला section एक होता है headphone वाला section माइक वाले section से हमारा आवाज जाएगा जबकि headphone वाले section से सिर्फ game का वाज जाएगा तो हमें headphone वाले section पे headphone वाले section पे हमें connect करना यह aux cable ठीक है that's all हो चुका है connect अब यह जो aux cable आप देख रहे हैं इस aux cable को हमें connect करना है अपने sound card में ठीक है but sound card में हमें कहां connect करना पड़ेगा mic वाले port पे ठीक है जो mic वाले port आप देख रहे हैं हमें यहाँ पे connect करना है that's all अब यह जो USB jack देख रहे हैं यह कहां connect करना है हमें बताओ obviously हमारे laptop के USB port पे अब हमें open करना है OBS जिसम कहते हैं open broadcast software तो जैसे कि आप जेख सकते में हमेसा pubg का live streaming करता हो तो यहाँ पर यहाँ पर कुछ भी चीज नहीं दिखेगी तो यहाँ पर समझो को कुछ भी नहीं है तो मैं आपको बिल्कुल फास्ट दिखाऊंगा तो सबसे पहले क्या करना होगा आपको प्लास पे जाना ठीक है और यहाँ पर आप देखो सोर्स पर हमें एड करना है अपना सारे के सारे सोर्स ब्लैंक है तो यहाँ पर जाएंगे प्लास पे आपको क्लिक करना है विंडोस कैप्चर पे और यहाँ पे जाने के बाद विंडोस कैप्चर के नाम दे दीजे तो यहाँ पे फुरक्वल नाम देते हैं अं बीगिमाई विडियो ठीक है क्लिक अजरू करती से हमें में चूझ करना है यह पावर मिरर में इससे हमारा BGMI का जो वीडियो है विज्वैल है वो दिखना शुरू हो जाएगा लेट्स क्लिक उन ओके उसके बाद आप इसको अराम से ड्रेग करके पर फुल साइज की स्क्रिम पर लेके आ जाईए अचो स favour हो गया और आप देख सकते हैं यहां पर वहीं गेम का ओडियो शू नहीं कर रहा है मैं जो बोल रहा हूं यहां खिंहीं और आप पर आ यम्ला माईक का यूज किया है ये बहीं बताओग आपको आगे घंट वरी वारी गेम को ओडियो नहीं आ रहा है गेम को ओडियो के लिए हमें क्या करना है हमें यहाँ पे जाना होगा प्लास पे और यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना होगा ओडियो इंपूट कैप्चर हमें पटाल देते हैं बीजी एम माई ओडियो और यहां से हमें चूज करना है audio कहां से input लेना है तो हमने USB sound card इस्टमाल किया है तो हमें use करना पड़ेगा यह वाला यह वाला 2 USB PNP audio device नाम एसका let's click on this and let's click on ok तो आप देख सकते हैं bgmi audio game का sound यहां पर आचुका है अगर मैं game का sound यहां से कम करता हूँ आप देखो यहां पर audio कम होगा देखो audio कम हो रहा है यहां पर देखो बिल्कुल audio कम हो चुका है और sound जैसे मैं बढ़ाऊंगा और देखो यहां पर audio increase हो रहा है दिखा आपको तो कुछ इस तरह से आप game की sound को अपने PC तक पूचा सकते हैं अब हमें add करना है one graphics वो इसे उसकी जुरूत है नहीं बाट अगर आपको चाहिए तो मैं आपको इस file का link description पर देदूँगा आप खुद से अपना नाम editing कर सकते हैं ठीक है तो जाएंगे plus पे और यहां पर हम क्लिक करेंगे image लेट्स क्लिक ओन ओके ब्राउस डेक्स्टॉप क्लिक ओन ओपन यह देख सकते हैं अभी से gaming करके आ गया है इसको मैंने खुद से बनाया है अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैं लिंक इसको ड्रैक कीजिए और यहां से हम बड़ा कर लेंगे इसको तो सारे के सारे सेटिंग्स हो चुके हैं अब लास्ट इस्टेप आता है हमें एक एक extra microphone की यस दोस्तों आपको एक अलग से microphone buy करना पड़ेगा क्योंकि directly game का audio जाता है आपके केवल के ट्रो आप जो बात करते हैं अपने audience से उसका audio नहीं जाता है ठीक है तो जिससे के आप देख सकता है ह manifest न ओदियो सोख कर रहा हुए क्यूंकि मैं यहां पीあります सब्सक्राइब कुछ कर लिए तो अगर आपके पास भी स्टानल माइक है तो आप यहां पर सेटिंग पर जाएएगा ठीक है अधिस सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है प्रोपर्टिस और परोपर्टिस भी जाके आपको स्क्off-CM external my Pictures क्या है microphone USB जो है क्लिक ओं तो इस तो इस सब external myriko choose कर सकते हैं तो दोगसर सब्सक्क्राइन है सारे कश से 借िंग सामने कर लिए हैं अब आप बिल्कूल तयार व लाइव स् csakने के लिए तो लाइव striking करने के लिए सबसे पहले आपको YouTube पे जाना है यह फिर हमें जाना होगा qe create यहां पर इस अब करना को लाइब और यहां प्YUV algorithm की मिलेगा और यह वहला कई आपको किई को भी यह करना है ठीक है किसी को भी साथ share करना है बस इस से को आप यहां से कौपी कीजिएगा कोपी करने की बात सेटीम लैप पर आ जाएए यहां पर जाएंगे हम सेटिंग पर इंसाइज सेटिंगस हमें मिलेगा श्रीम और यहां पर जो क 있을 your कि किया है उसको यहाँ पर करतना है paste and let's click on apply and okay अब आप बिल्कुल टेयार हो live streaming करने के लिए जैसे आप start streaming में click करेंगे आपका live streaming शुरू हो जाएगा so guys that's it finally आप सीख चुके हैं battleground mobile इंडिया के live streaming आप कैसे कर सकते हैं वीडियो कैसा लागा नीचे comment पर लिएक जुरू बताइएगा और जो भी accessories हमने use किये हैं सबका best buy link इसी वीडियो के description पर दिया होगा डिरेक लिए पहां से बाहाई कर सकते हैं I hope वीडियो आपको अच्छा लगा होगा easy लगा होगा तो make sure इस वीडियो को like किजिएगा चैनल वीडियो पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe किजिए and also hit the bell icon thanks for watching